हेलो एवरीवन, delicious kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं करारे की सब्जी, जो बेसन से बनाई जाती है और राजस्थान की फेमस ही सब्जी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें ले लेना है 250 ग्राम बेसन। हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे और इसको हमें पानी के छींटे देते हुए लम्प्स बनाने हैं इसके, हमें मतलब गांठें बन जानी चाहिए। इस तरह से हमें अपने बेसन को तैयार करना है। तो इस तरह से हमें पानी के छींटे देते हुए थोड़े-थोड़े और उनमें गांठें पड़ जाएं, इस तरह से हमें हाथ से उसको मसलना है। ये प्रोसेस हमें कई बार करना है। ये देखिए इस तरह से इसमें कम से कम पाँच मिनट हमें लग जाती हैं इस प्रोसेस को करने में। थोड़ा-थोड़ा पानी के छींटे देने कई बार और फिर इसको हाथ से इसी तरह मसलना है। इस तरह से देखिए गांठें पड़ गई हैं। बस ये हमारा बेसन इस तरह से तैयार है। अब हमको इसे भूनना है। उसके लिए हमने एक पैन गरम कर लिया है। उसमें हम डालेंगे पाँच से छः टेबलस्पून cooking oil. मैं यहाँ सरसों का तेल ले रही हूँ, आप सरसों का नहीं लेके कोई भी दूसरा ऑयल यूज़ कर सकते हैं, बट सरसों के तेल में besankisabji अच्छी बनती है। ये देखिए इस तरह की गांठें सी लम्प्स से हमारे बेसन के हो गए हैं। तेल भी हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें अपना ये बेसन डाल के भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पे भूनना है और अच्छी तरह से खुशबू आने तक और गोल्डन ब्राउन होने तक हमें अपने बेसन को भूनना है। ये राजस्थान की बहुत ही फेमस सब्जी है और बारिश के मौसम में तो बहुत खाई जाती है और सच मानिए खाने में बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इस सब्जी को आप घर पे ज़रूर बनाएं, ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए बेसन हमारा भुन रहा है। इसको हमें मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है और इसे भूनने में कम से कम दस मिनट आराम से लग जाएंगी। ये देखिए इस तरह से खुशबू भी अच्छी आ रही है। ये देखिए अच्छे से लम्स भी अच्छे हैं, ब्राउन गोल्डन ब्राउन से हो गए हैं। अब हम इसको एक बोल में निकाल लेते हैं और इसी पैन में हम ऑयल भी गरम करेंगे सब्जी बनाने के लिए।
अब इसी पैन में हम तेल डाल लेते हैं, दो से तीन चम्मच, क्योंकि बेसन हमारा ऑलरेडी ऑयल के अंदर भुन चुका है तो ज़्यादा तेल की और ज़रूरत नहीं है। गर्म होने देते हैं ऑयल को। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन का और बेसन का बहुत ही अच्छा साथ होता है। कोई भी बेसन की जब चीज़ बनाई जाती है, नमकीन डिशेज जो बनाई जाती हैं या सब्ज़ी बनाई जाती है तो अजवाइन का तो पक्का साथ होता है बेसन के साथ। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून ही हम इसमें नमक ऐड करेंगे और जैसा आप कम ज़्यादा खाना पसंद करते हैं वैसा आप कर लीजिए। और एक टेबल स्पून ही हमें ले लेना है धनिया पाउडर। बस इसमें इतने ही मसाले जाते हैं और खाने में तो लाजवाब बनती है सब्ज़ी। अब जैसा कि ढाई सौ ग्राम हमारा बेसन था तो कम से कम इसमें 800ml पानी तो जाएगा ही। और थोड़ा सा और पतला करना है सब्ज़ी को तो पूरा एक लीटर पानी इसमें आँख बंद करके डाल ही देना है, क्योंकि बेसन बाद में थिक हो जाता है, सब्ज़ी गाढ़ी हो जाती है अपने आप ही। तो मैंने 800ml इसमें पानी डाल ही दिया है। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढककर इसी तरह पकने देते हैं। बीच में एक एक बार और चला लेंगे ताकि नीचे हमारी सब्ज़ी लग ना जाए। पाँच मिनट के लिए हमें इसको पकाना है। पाँच मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी भी हमारी गाढ़ी हो गई है। देखिए बढ़िया सी सब्ज़ी बनके तैयार है हमारी। ये देखिए, अगर इसको और पतला करना है आपको तो इसमें पूरा एक लीटर पानी डाल देना है। तो लीजिए, सब्ज़ी हमारी बनके तैयार है। अब इसमें हमको ऐड करना है एक tablespoon dry mango powder यानी अमचूर पाउडर, और वो नहीं है तो आधा नींबू का रस भी इसमें जब सब्ज़ी थोड़ी ठंडी हो जाए तो डाल लें। चलिए इस सब्ज़ी को हम अब सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारी गर्मा गर्म करारे की सब्ज़ी। आप इसको घर पे ज़रूर ट्राई करें।
आप इसे पराठे, रोटी, चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके बताएँ और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.